बिंदू, अनुस्वार और चंद्र बिंदू, अनुनासिक आउ पहचाने, नीचे दिये गए चित्रों के नाम को ध्यान से पढ़िए खंड क, बंदर, जंडा, पतंग, डंडा खंड क, सांप, उंट, चांद, आँख आउ जाने, खंड क के शब्दों को पढ़ते हुए आपने देखा कि ध्वनी नाक से निकलती है जबकि खंडख के शब्दों को पड़ते वक्त द्वनी नाक और मुह दोनों से निकलती है खंडख के शब्द बिंदू अनुस्वार वाले शब्द कहलाते हैं अनुस्वार का चिन्ह है बिंदू खंड ख के शब्द चंदर बिंदु अनुनासिक वाले शब्द कहलाते हैं अनुनासिक का चिन है चंदर बिंदु अनुस्वार वाले शब्द रंग, पंकज, ठंडा, गेंद, हंस, अंगूर, शंक, पंखा, संत्रा, पंचा चंद्रबिंदू, अनुनासिक वाले शब्द, गाउं, बांसुरी, बूंद, टांग, सूंड, मा, दांत, अंगूठा, बांस, अंगूठी सोचे और बताएं, नाक से निकलने वाली ध्वनी को क्या कहते हैं? नाक और मुह तोनों से निकलने वाली ध्वनी को क्या कहते हैं? बिंदू अनुस्वार और चंद्रबिंदू अनुनासिक ध्वनी वाले एक-एक शब्द बोलिए चंद्रबिंदू अनुनासिक का चिन कैसा होता है? हमने सीखा जिन वर्णों की ध्वनी नाक से निकलती है उन्हें बिंदु अनोस्वार वाले शब्द कहते हैं बिंदु अनोस्वार का चिन्ह बिंदु है जिन वर्णों की ध्वनी नाक और मुह दोनों से निकलती है उन्हें चंद्र बिंदु अनुनासिक वाले शब्द कहते हैं चंद्र बिंदु अनुनासिक का चिन्ह है